भारतीय बाजार में पहली बार सूचीबद्ध REIT एम्बेसी REIT ने अप्रैल 2019 में अपनी लिस्टिंग के बाद से अकेले 10,000 करोड़ से अधिक वितरित किए हैं। इसके संबंध में आयोजित पत्र परिषद में अधिक जानकारी साझा की है अभिषेक अग्रवाल ने। आज चार रीट है जिनमें नब्बे हजार करोड़ से अधिक इक्विटी मार्केट कैपिटलाइजेशन शामिल है, 125 मिलियन वर्ग फीट वाणिज्यिक स्थान शामिल है और भारतीय कार्यालय और खुदरा क्षेत्रों में फैले हुए हैं। भारतीय REIT परिसंपत्ति वर्ग ने 2019 से 18,300 करोड़ से अधिक का वितरण देखा है। यह रियल एस्टेट कंपनियों द्वारा वितरित संयुक्त लाभांश को पार करता है, जो पूरी निफ्टी रियल्टी इंडेक्स का निर्माण करते हैं। भारतीय बाजार में पहली सूचीबद्ध REIT एमबीसी REIT ने अप्रैल 2019 में अपनी लिस्टिंग के बाद से अकेले 10,000 करोड़ से अधिक वितरित किए हैं और इसके खुदरा यूनिट धारक आधार में 100,000 से अधिक निवेशक शामिल हुए हैं। अपनी विशाल बाजार आकार, अनुकूल जनसांख्यिकी और तेजी से बढ़ते शहरीकरण के साथ भारत रियल एस्टेट निवेश और विशेष रूप से REITs के लिए अपार अवसर प्रदान करता है। भारत वैश्विक बहुराष्ट्रीय कंपनियों के लिए एक भर्ती गंतव्य बना हुआ है और भारतीय उपभोक्ता की क्रय शक्ति लगातार बढ़ रही है। भारत के वाणिज्यिक रियल एस्टेट क्षेत्र की लचीलीपन और क्षमता और रीट परिसंपत्ति वर्ग की बढ़ती लोकप्रियता पहले कभी इतनी स्पष्ट नहीं हुई थी। ऐतिहासिक रूप से भारतीय रियल एस्टेट में तरलता की कमी रही है और यह मुख्य रूप से आवासीय केंद्रित रहा है तथा कॉरपोरेट प्रशासन के मामले में इसका प्रदर्शन खराब रहा है। REIT ने उन धारणाओं को पूरी तरह से बदल दिया है। REIT खुदरा निवेशकों को एक सार्वजनिक रूप से कारोबार करने वाली इकाई के माध्यम से वाणिज्यिक रियल एस्टेट में निवेश करने के लिए एक आदर्श निवेश साधन प्रदान करता है, जिसके लिए उन्हें वास्तव में कोई भौतिक रियल एस्टेट संपत्ति खरीदने, उसका स्वामित्व रखने और उसका प्रबंधन करने की आवश्यकता नहीं होती है। उन्हें आय उत्पन्न करने वाली संपत्तियों में से कम से कम 80% संपत्ति का स्वामित्व रखने की भी आवश्यकता होती है और अर्धवार्षिक रूप से कम से कम 90% नकद प्रवाह का भुगतान करना अनिवार्य होता है। इस आयोजित पत्र परिषद के दौरान एमबीसी REIT के मुख्य वित्तीय अधिकारी अभिषेक अग्रवाल ने कहा, रीट खुदरा निवेशकों को दो शक्तिशाली तरीकों से तरल, पारदर्शी और अत्यधिक विनियमित रूप में ग्रेड ए वाणिज्यिक अचल संपत्ति के लिए जोखिम प्रदान करता है। सबसे पहले REIT को अपना यूनिट धारकों को शुद्ध वितरण योग्य नकदी प्रवाह का कम से कम 90% भुगतान करना अनिवार्य है, इसीलिए निवेशकों को वितरण के माध्यम से नियमित आय मिलती है।
दूसरा, निवेशकों को पूंजीगत मूल्य वृद्धि भी मिलती है, क्योंकि REITs प्रभावी रूप से उच्च लाभांश वाले स्टॉक है जिनमें खाली जगह के पट्टे, किराए में वृद्धि और बाजार किराए पर या उससे ऊपर महत्वपूर्ण किराए की वापसी के माध्यम से मजबूत अंतर्निहित विकास क्षमता है।
मेरा नाम अभिषेक अग्रवाल है, मैं एम्बेसी रीट का सीएफओ हूँ। तो यहाँ पे हम लोग रीट का अवेयरनेस के लिए आए थे। रीट का कॉन्सेप्ट बेसिकली ये है कि रीट आप सोच लो एक कंपनी जैसा है, ट्रस्ट है, जो इक्विटी लिया है और डेट लेता है और इन्वेस्ट करता है इंडिया का बेस्ट एसेट्स में, which is buildings and office parks, और उसको रेंट पे देता है one of the best tenants, multinational companies at very good rents because these are grade A plus assets. और उससे जो रेंट आता है उसको यूनिट होल्डर यानी शेयर होल्डर को क्वार्टरली डिस्ट्रीब्यूट कर देता है, जो कि सेबी से रेगुलेटेड है। Minimum 90% percent of the cash flow has to be distributed, और वो कर रहा है। ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है बेसिकली जो इन्वेस्टर्स को एक अपॉर्चुनिटी देता है कि रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करे, और बहुत सेफ गवर्न्ड प्रोडक्ट है, रेगुलर कैश फ्लो आता है, टैक्स एफिशिएंट प्रोडक्ट है, और ये बहुत सारी बेनिफिट्स प्रोवाइड करता है जैसे liquidity, accessibility and high governance.
Camera person Rajkumar Mod के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.